चलिए एकदम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को solve करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बता रहे हैं। क्लास सेवन का ये SST है, सामाजिक विज्ञान है, सामाजिक विज्ञान। इसमें ज्योग्राफी, पॉलिटिकल और हिस्ट्री तीनों से मिला हुआ इसमें क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको दिखाएंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है, Jharkhand mein kul kitane prakar ki janjatiyan payee jati hai? तो कितने प्रकार की जनजातियां पाई जाती है? बत्तीस। बत्तीस प्रकार के Jharkhand में जनजातियां पाई जाती है। रामचरितमानस के रचयिता कौन है? तो तुलसीदास, गोस्वामी तुलसीदास। आगे के पेज को उलटते हैं। छऊ नृत्य की शुरुआत Jharkhand के किस जिले से हुई थी? सरायकेला खरसावां। ये आंसर सही है। सरायकेला खरसावां जिला से ही छऊ नृत्य की शुरुआत हुई थी। चौथा क्वेश्चन है, संथाल जनजाति में चित्रकला किस रूप में प्रसिद्ध है? तो ये हो जाएगा लोक कला, लोक कला में फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रत्येक वर्ष किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है? इंटरनेशनल वोमेन डे। तो कब मनाया जाता है? आठ मार्च को। आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। इनमें से Child helpline number कौन सा है? तो देखिए दस अंठानवे, वन जीरो नाइन एट, ये है child helpline number. Next question, Bharat के किस राज्य में लिंगानुपात सर्वाधिक है? तो केरल में है, जहां पर साक्षरता दर भी अधिक है। इनमें से किस राज्य में चाय के बागान पाए जाते हैं? तो असम में। इनमें से मतलब चार ऑप्शन दिया गया है और एक सही है, तो असम। असम में चाय की खेती ज़्यादा होता है और चाय के बागान पाए जाते हैं। मल्टी चॉइस क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहे हैं। क्लास सेवन का ये social science का क्वेश्चन है। देखिए नाइन क्वेश्चन है, प्रेयरी घास के मैदान की मुख्य फसल है। तो प्रेयरी घास के मैदान किससे संबंधित है? गेहूं से है, गेहूं से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आइए दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल को यदि सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियो हम लेकर आते रहते हैं। और आपको बता दें कि आप जो क्वेश्चन देख रहे हैं क्लास सेवन का ये क्वेश्चन है और Jcert के द्वारा जो SA-2 का एग्ज़ाम हुआ ना, उसी का ये प्रश्न उत्तर हम solve कर रहे हैं क्लास सेवन का सामाजिक विज्ञान का। तो ये मत देखिए कि ये एग्ज़ाम समाप्त हो गया है, एग्जाम समाप्त होने के बाद नहीं पढ़ना है, ऐसी बात नहीं है। इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो किसी भी कक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है और ये भविष्य के लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसी को देखते हुए हम आपको बता रहे हैं। अब देखिए, Awadh ka antim nawab kaun tha? तो कोई जरूरी है कि सेवन क्लास का स्टूडेंट को ही ये जरूरी है कि Awadh ka antim nawab kaun tha? नहीं, किसी भी क्लास के लिए प्रश्न है। Awadh ka antim nawab kaun tha? वाजिद अली शाह, जिस जिन्होंने अठारह सौ सैंतालीस से लेकर अठारह सौ छप्पन तक वे Awadh के नवाब बने रहे। अब देखिए बारह क्वेश्चन है, भारत सरकार के द्वारा Beti bachao biti padhao अभियान की शुरुआत कब हुई? तो बाईस जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को शुरुआत किया गया था Beti bachao biti padhao. अब क्वेश्चन देखिए, व्यस्त सड़क पार करने के लिए पैदल यात्रियों को क्या-क्या सुविधाएं उपलब्ध होती है? एकदम बिजी सड़क है और इस पार से उस पार जाना है तो कैसे पैदल यात्री जाएंगे? तो देखिए जेब्रा क्रॉसिंग का प्रयोग करेंगे, जेब्रा क्रॉसिंग होते हुए जाएंगे। और जेब्रा क्रॉसिंग क्या होता है, जैसे मान लीजिए ये इधर जाना इधर जाना, तो यहाँ पर हमको इधर से उधर जाना, तो यहाँ पर क्या पट्टी रहता है, उजली पट्टी, वाइट पट्टी। फिर भूमिगत पथ, कभी रोड ऊपर होता है नीचे से गुजरना होता है, कभी ऊपरी पुल के द्वारा भी जाना पड़ता है, नीचे से गाड़ी जा रही है ऊपर से क्रॉस कर रहे हैं पैदल यात्री। ट्रैफिक सिग्नल का प्रयोग करते हुए हमें बेस्ट सड़क को पार करना है। नेक्स्ट पेज देखिए, ब्राजील में, यहाँ देखिए ब्राजील में स्थानांतरित कृषि को क्या कहते हैं? ब्राजील में स्थानांतरित कृषि को क्या कहते हैं दोस्तों? तो कहते हैं रोका। क्या कहते हैं? रोका। जोहान्सबर्ग किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? जोहान्सबर्ग किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? सोना के लिए, सोना जो बहुत महंगा है। अब देखिए प्रश्न, जो अगला प्रश्न है, Jharkhand में कर्मा त्यौहार किस तरह मनाया जाता है? Jharkhand में कर्मा त्यौहार किस तरह मनाया जाता है? तो इसका जवाब अलग-अलग हो सकता है क्योंकि सब्जेक्टिव है, है ना। इसका आंसर आपको लिखना है, कम से कम बीस से पच्चीस शब्दों में कर रहा है। तो इसका आंसर कई तरह से लिखा जा सकता है, लेकिन एक नमूना आपको बता रहे हैं कि कर्मा पूजा में प्रकृति का पूजा की जाती है। इसमें पूरे चौबीस घंटे उपवास रखा जाता है, जिसमें अखड़ा में कर्म वृक्ष की डाल को गाड़कर उसकी पूजा की जाती है। रात भर सामूहिक नृत्य की जाती है, है ना। इस तरह से कर्मा का त्यौहार मनाया जाता है। खासकर बहन जो है भाई की उम्र की दीर्घायु होने के लिए कर्म की पूजा करते हैं। तो इसका हम कई तरह से आंसर लिख सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, बाबा गुरु नानक की प्रमुख शिक्षाएं क्या थी? तो उत्तर हो जाएगा पहला, वे गृहस्थ जीवन व्यतीत करते हुए ईश्वर की प्राप्ति पर बल दिया। दूसरा, वे एक ईश्वर में विश्वास रखते थे और अवतार वाद में विश्वास नहीं रखते थे। तीसरा है, सती प्रथा का विरोध किया। अगला है चौथा, उन्होंने धार्मिक कर्म कांडों एवं आडंबरों को जोरदार विरोध किया। देखिए, ऑनलाइन शॉपिंग से आप क्या समझते हैं? ऑनलाइन शॉपिंग, मोबाइल से ऑनलाइन शॉपिंग करते ही होंगे, है ना। अमेजन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, बहुत सारा है, स्नैपडील हो गया, उसे शॉपिंग करते हैं तो उससे क्या समझते हैं? घर बैठे बैठे आपका सामान आ जाता है, है ना, घर बैठे बैठे ऑर्डर दे देते हैं। तो इसी के बारे में लिखना है। आधुनिक समय का वैसा उभरता हुआ बाजार जिसमें लोग इलेक्ट्रॉनिक साधनों एवं इंटरनेट की सहायता से वस्तुओं की खरीद बिक्री करते हैं, वस्तुओं को खरीद बिक्री करते हैं। तो इसका आंसर आप अपने तरीका से भी लिख सकते हैं, अपने तरीका से अलग-अलग आंसर हो सकता है। मतलब घर बैठे हम मोबाइल निकालें, मोबाइल का नेट हम चालू किए और जो अमेजन है, फ्लिपकार्ट है और वगैरह वगैरह जो भी आपका शॉपिंग इंटरनेट के माध्यम से करते हैं उस पर जाकर हम क्या करते हैं, ऑर्डर देते हैं सामान को, डिलीवरी हो जाता है, पैसा दे देते हैं, पहले भी पैसा दे देते हैं, है ना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सड़क दुर्घटना के किन्हीं तीन कारणों को लिखिए। सड़क दुर्घटना के किन्हीं तीन कारणों को लिखिए। तो कौन कौन से कारण से सड़क दुर्घटनाएं होती है? तो पहला देखिए, शराब पीकर वाहन चलाना। शराब पीकर वाहन चलाने से दुर्घटना होने का चांसेस ज़्यादा रहता है, इसलिए शराब पीकर वाहन नहीं चलाना चाहिए, कभी नहीं। वाहन चलाते समय मोबाइल का प्रयोग करना, इसके कारण से सड़क दुर्घटना होता है, इसलिए वाहन चलाते समय मोबाइल का प्रयोग एकदम ना करें। आप रुक जाइए, किनारे होकर खड़े होकर गाड़ी बंद करके बात कर लीजिए, बात फिनिश हो जाएगा तो ही गाड़ी चलाइए। तीसरा है, यह प्रशिक्षित एवं यह वयस्क चालकों द्वारा वाहन चलाना, मतलब जो बढ़िया से गाड़ी चलाने जिसे आता नहीं है और गाड़ी चलाने लगा, और जिसका अठारह साल नहीं हुआ वो भी गाड़ी चलाने लगा, इसके कारण से भी सड़क दुर्घटनाएं होती हैं। वाहनों के उचित रख रखाव का अभाव, मतलब गाड़ी हम बीच रोड में खड़ा कर दिए, पीछे से कोई गाड़ी आई ठोक दिया, है ना, तो ये भी सड़क दुर्घटना हुआ। तो हम गाड़ी का ठहराव वहीं पर करें जहाँ पर गाड़ी रुकती है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पष्ट कीजिए गर्म रेगिस्तान और ठंडा रेगिस्तान में क्या होता है, स्पष्ट करना है। तो को आंसर हो जाएगा गर्म रेगिस्तान और ठंडा रेगिस्तान में अंतर देखिए। गर्म रेगिस्तान में क्या होता है, तापमान अधिक होता है, और क्या होता है, ठंडा रेगिस्तान में न्यूनतम तापमान होता है, मतलब कम होता है। फिर दूसरा देखिए, लंबी ग्रीष्म ऋतु होता है ठंडा गर्म रेगिस्तान में, जबकि ठंडा रेगिस्तान में क्या होता है, न्यूनतम तापमान होता है। तीसरा देखिए, गर्म रेगिस्तान में कर्क एवं मकर रेखा के आसपास 20 से 30 डिग्री उत्तरी एवं दक्षिणी अक्षांशों के मध्य पाए जाते हैं, जबकि ठंडा रेगिस्तान में क्या होता है, ये आर्कटिक, अंटार्कटिक एवं ऊंचे पहाड़ी क्षेत्रों में पाए जाते हैं। देखिए चौथा है, गर्म एवं शुष्क प्रदेश में गर्म रेगिस्तान ज़्यादा होता है और शीत एवं शुष्क प्रदेश में ठंड रेगिस्तान होता है।
इस तरह से हम गर्म रेगिस्तान और ठंडा रेगिस्तान के बीच अंतर बताने का हम काम किए। उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है। ऐसे वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के बीच इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि इसका ज्ञान, इस वीडियो का ज्ञान उससे भी मिल सके।